हेलो गाइज, कैसे हैं? आप सब उम्मीद करते हैं कि आप सब लोख स्वस्त हूँगे, और प्लनी पढ़ाई में बस्त हूँगे तो गाइज, आज हमारा जो टोपिक है, वो है Plant Kingdom का Gymno Sperm तो आज हम Gymno Sperm के बारे में बात करने वाले हैं और आज आपने हम इस lecture में आपको जो है एक hand written notes के साथ आज हम उपस्तित हैं और इसके साथ मैं lecture भी आपको दूँगा theory class भी होगी और इसके बाद जो practice session होने वाला है guys उसमें 30 प्रसनों को हमने सामिल किया हुआ है और 30 ऐसे प्रसनों है जो बहुत ज़्यादा important है guys तो आज क 19 प्रसनों को जरूर देखते हैं आप लोग तो चलिए सबसे पहले theory देखते हैं और आज ये video मैं आपको उपलब धिविक करा दूँगा ठीक है तो चलिए देखते हैं फटा-फट के बिल्कुल अंदाज में कि आज जिम्नो स्पर्म के बारे में हम बात करने वाले हैं जिम पौधे ही क्या कहलाते हैं जिम्नो स्पर्म कहलाते हैं ठीक है तो देखे जरा इसकी विशेष्टा यहां पर है गाईज इसकी विशेष्टा यह है कि अब यहां पर देखे जड़ भी बनती है इस पौधे में तना भी होता है पत्ती भी होती है और बीज भी होता है क्या होत और यहां बीज बनता है ठीक है और आप जानते हैं कि भीज फल के द्वारा ही फल मित्ति के द्वारा ही गिरा रहता है तो इसमें आवरण ही नहीं होता है इसलिए नगन भीज ही होते है ठीक है तो यह जो Gymnoisperm स्थावज पर्म्म है और जिमनो का मतलब क्या है नेक्ड जिमनो का मतलब है नेक्ड और जीमनो और दूसरा sperm तो जिम्नो का मतलब होता है नेक्ड नगन और sperm का तलब seed नगन बीजी पौधे आप कह दीजिए नेक्ड सीड नेक्ड सीड अर्थाथ नेक्ड सीड बीरिंग प्लांटा ऐसे पौधे जो नगन बीजी होते हैं बीच को धारन करते हैं उसके उपर कोई आवरा नहीं होता है उसे नगन बीजी पौधे कहते हैं ठीक है आप इसको देखे किसमें रखा गया है प्लेस बीट्विन टेडोफाइट्स और एंजियो इस्पर्म आप जानते हैं कि पहले प्लांट बीच नो बनते ही है कि मतलब इसे में बैस Combat बंडल भी होता है अब हलम जाईलाम 조심 का भी का फोर प्लोयम कर झाल महींशन होता है अगली खाज बात भौइ कि फाूंड यह पूरे ब lähet में हैं सबही जगहोण mostly cold area cold मतला ठंडे अस्थानों में गाइज यह कहां ठंडे अस्थानों पर होता है सम कुछ जो है इन वार्मर एरिया में होता है गरम अस्थानों में होता है जैसे गरम अस्थानों में कौन है साइकस ठीक है गाइज गर्म स्थानों में कौन है जैसे साइकस है ठीक है और देखिए हाँ इसकी ओरजीन कब हुई originate in pasteure इसकी ओरजीन हुई originate in paleo gioi gi establishment में और कब dominant watch पर ठीक है तो about 200 million years ago लग भग 200 million year ago ठीक है लग बग 200 million year ago यह प्रतिवी पर dominant हुआ ठीक है जुरैसिक पिरेड में ठीक है गाइज जुरैसिक पिरेड में तो यह बात इसकी ध्यान रखेएगा 200 million years ago यह question बन चुका है और अगली खास बात mostly perineal यह मुखरूब से बहु अर्सी होता है गाइज बहु अर्सी ja mia pygmio जैसे ja mia pygmio गाइज यह कैसा होता है साकी होता है harbeseus plant होता है आज मैं समझ सकता हो कि आपको लगना होगा कि बड़ा छोटा CHोटा शीपा है तो इसे कहते mind setup notes mind setup नोट्स अगर जिस दिन ऐसे हैंड रिटेन में अपनी नोट्स तयार कर लिया आपने तो आपका कांफिडेंट लेवेल ऊचे आसमान पर होगा ठीक है गाइज तो आपको इसी तरीके से बनाना मैं इसी तरीके से बात कह रहा था आपको इवर ग्रीन ये सदा हरे भरे सदा अबहार ठीक है अगली खास बात यहां पर ध्यान दीजिए की थिन क्यूटकिल इसमें होती पतली क्यूटकिल होती है और सनकिन इस्टोमेटा यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है धासे प्रकार के रंध रपा जाते हैं इनकी पत्तियों में धासे प्रकार के रंध सनकिन इस्टोमेटा इसलिए इसमें वाटर लास बहुत कम होत जल की हानी बहुतब कम होती है कियो किसमे धसी प्रकार के सनके इससे लिए भाट organized गाटे है के छीए फिर देखे कोर्क चसमेट क्या ओता है रे ऐहां खास बात देखेजें शबसे छोटा जो ज्मालेस्ट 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 ज् जंगल का राजा किसे कहते हैं सिकोया जीजेंटियम को कहते हैं सिकोया जीजेंटिया को कहते हैं father of forest उसके बाद massive of the forest किसे कहते हैं गईज massive of forest very very most important कहा जाता है taxodium maximum को taxodium maximum को क्योंकि यह कितना मीटर लगबग 17 मीटर लंबा होता है कितना 17 मीटर तक लंबा होता है मैसी आप दा फारेस्ट अब यहाँ बात करते हैं कि इस जिमनो इसपर्व की मुख है बॉडी कैसी होती है में प्लाउट बॉडी कैसी होती है इस पोरोफ हाइट होती है ठीक है अर्था 2 एन होती है में प्लाउट बॉडी और इसका जो सरीर होता है रूट, इस्टेम, लीफ और सीड में बटा होता है किसमें रूट में इस्टेम में, लीफ में और क्या होता है इसमें सीड और सीड नेग्ड होता है आप जान रहें अब इसके हम root की पहले बात करते हैं ये तो बात हो गई कामन पूरी अब root, stem, leaf सब की बात करते हैं गाईस ठीक है root की बात करते हैं देख लिजिए अब थोड़ा सा आज यहां जल्दवाजी में इसका printing नहीं हो पाया गाईस तो हमने सोचा को इस तरीके से भी काग दिन आपको करा दे आप लोग निरास नहीं हो जागा क्योंकि देखे आपको पढ़ना है और ऐसे ही यही तो मुख्य है मेन है और इसी तरीके से आपको अपनी notes तैयार करनी है गाईस ठीक है अगर अपना confident level और question put up कराना है तो इस तरी अपकी आदत मत लगाओ guys मैं तो यही कहूंगा कि जो आप चाहते हैं कि दे दीजेत उसमें आप आलसी हो जाते हो guys अगर इस तरीके से आप अपने से लिखते हो तो बड़ा मजाता है हाला कि मेहनत तो जरूर है जहां मेहनत है वही कावियां भी है आप जानते है ठीक है और साइकस है उसमें की special प्रकार की और जड़ होती है उसने कहते हैंropolite यह होती है साइकस में प्रवाला भर्था कॉयरियूइल रूट पाई जाती है ठीक है जैसे ब्रेक चाओर यहां पर होती है इसमें ब्लू-ग्रीनेलगी होते हैं वही एना बीना ना स्टाक होते हैं ठीक है बाकी जिम्नो इस पर अब आपको बता दें कि जो पूलेरोइड रूट होती है इसकी विशेश्था क्या है है हेल्पिन नाइट्रोजन फिक्सेशन यह नाइट दुधियोफायटिक सम्बंद परदर्सित करते हैं किसके साथ नीलेहरे सवालो के साथ नी सवालो के रूप में क्या होता ही जिसमें मैंने बताया। बीना ना स्टॉक यह बुलूर गीरी निलगी है ठीक है इसी को पॉले रॉइड रूट में मिलती जिसके नाइटोजन फिक्सेशन में मदब करती है है इसके बारे में जो क्वोश्चन बन सकता है गाई यहां से को रॉइड रूट की करेक्टर तो यह एपो जिएट्राफिोज होती है अभ देखो ॉछता क्या है यह जो परवाल आव जड़े हैं नेगेट्व जियो ट्रॉप8 ऑट्य होतीए जियो ट्रॉफिक है जियो ट्रॉपक नेगेट्व मलब दब गुर्टक्रकरसन कहां निचे क्यों लगता है लेकिन यह जड़ doughnutर इन से भी और डाइकोटोमसली होती है इसकी जड़े होती है परवालाप जड़े इस तरीकेस निकलती है ऐसे ऐसे डाइकोटोमसली ब्रांच होती है अब थोड़ा सा इसमें एक तर्माओर है गाईस यह कोलेराइड रूट तो हो गया पाइनस के रूट के साथ होता है तो इसे क्या कहते है संबंद को माइको रहाजा कहलाता है और माइको रहाजा मैं आप बता दू दो प्रकार होता है एक इंडो ट्राफिक होता है ठीक है और मोस्टली जो है इंडो ट्राफिक ही होता है लेकिन इंडो ट्राफिक अगर पूछ ये question भुमा करके पूछे तो इंडो ट्राफिक माईको राजया होता आरो केरिया में किसमें होता है आरो केरिया में होता है ये PGT का question हो सकता है ठीक है PGT का अब यहाँ एक बात और है निमेटो फोर्स होसन मूल जो होती है वह किसमें जिम्नस्पन पाए जाती है निमेटो फोर्स प्रजेंट इंड टैक्सोडियम डिस्टिकम में क्या होती है निमेटो फोर्स पाए जाती है अब यह तो रूट की बात कर लिया कि समानता जनरली टाइप रूट होती फिर कोलेरोड साइकर्स में mycorrhizasos, csn, phangal, का होता है, किसमे, pinus में होता है, guys, now my neumato footb по-about किया, अब मैं बात करने वाला हूं sep, किसकी बात करने वाला हूं sep, जो तना है, उसके बारे में, तो दिखिए sep के बारे में, mostly aerial होता है, मुखरुट से इसका तना कैसा होता है, हुआ है यपी होता है वाइभी होता है डहीं हो सकता है और बरांच भी हो सकता है यहाँ समस्राइस निकल सकता है क्षित करने वाली वास को पार unbranch say sakhit tnah जो सीधा होता है किस में होता방? ठीक है साखित tnah किस में पाई जाता है? pnus में पाई जाता है pnus में और a sakhit किस में होता है? अब leaf की अगर बात करें गाईज अगर बात करें तो पत्ती इसमें simple आथबा compound होती है होती है और पिनेट रीकमाउंड लीफ किसमें होती है कि साइक तिते पिच्छिया का सुई जैसा ठीक है सुई जैसा पिच्छिया का समय के लिए क्या होती है पर्सिष्ट होती है इसमें नो वेनेशन इन साइकस नो वेनेशन सिरा विन्यास नहीं होता साइकस पत्ती में बेरी बेरी मोस्ट इंपोर्टेंट ठीक है गाईज अब चलते हैं हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं लीफ के बारे में थोड़ा सा और बात करते हैं इसमें टोटल NCRT चल रहे गाई जी NCRT से कुछ हमने इस्टरा आज पॉइंट लिये हैं कुछ ही लिये हैं और आप लोग बिल्कुल देखे संख्या आप लोग भाई त्वास संख्या बढ़ाई है संख्या नहीं बढ़ रही है जग संख्या नहीं बढ़ेगी ना तो मन एकदम तू लेगी जो आप लोग कहेंगे आपकी फर्माईस में पूरी करता रहूँगा ठीक है आप जानते हैं कि मैं कोई भी पैसे आपसे नहीं लेता हूँ एकदम जो आप कहते हैं वही मैं आपको समस्याक समाधान हमेशा कहता हूँ इतना करने के लिए किसी पास टाइम नहीं गया ठीक है कि आप लोग प्रसन पूछते रहें आप लोग अपनी फर्माईस करते रहें एक लोग बैठ कर कोई काम न रहें उनके पास हमेशा आपका जवाब देते रहें लेकिन तब भी मैं आप लोगों की बात सुनता हूँ तो हमारी बात भी तो आप लोगों को सुनना है ग अगर इतना कर रहे हैं तो क्या वीडियो को सेर नहीं कर सकते, लाइक नहीं कर सकते, लोगों को और नहीं जोड सकते आप, क्या मैं कांटेंट आपका, यह कांटेंट क्या आपके समझ में नहीं आ रहा है, अगर समझ में नहीं आ रहा है, अगर समझ में नहीं आ रहा है, तो अ आप ही लोगों के लिया आता हूं, तो आप लोग थोड़ा सा सेर किया करें वीडियो को समझेए, मैंने बताया, 100 के अगर कम हुई संख्या, तो मीटर डिश्चार्ण, चीक है, अभी चल रहा है, एक दो दिन और, मतलब ऐसा ही, अगर 100 के संख्या कम रहेगी, लगबग तो 100, एक दो दिन तक चल सकता है, ये फ्यूल उसके बाद खतम, 100 कूपर जितनी बढ़ती जाएगी, उतनी ही आप दंदार तरीकेस देखोगा, अभी आपकी फर्माई सगर होगी न, सर पीडिया दे दिजे, सर वो चैटर पढ़ा दिजे, ये पढ़ा दिजे, तो नहीं, कब होगा, जब संख्या तावर तोड़ होगी, तब जो कहेंगे, वो होगा, दावे के साथ कह रहे हैं, अभी आज की स्रीज भी देखो, इसलिए कि NCRT की भी मैं प्रस्न सामिल करता हूँ, NEET के भी सामिल करता हूँ, PGT की भी, LT के भी, सब मैं आपके लिए प्रस्न सामिल करता ठीक है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, चलिए, कुछ लोग जो हैविट डाले हैं, बाद वाले, उनके बसकी बात नहीं है, वो तो बड़े आलसी हैं, उनको उसी कटेगरी में रखतो आप, समझ रहे हैं, जो हमेशा 9 बज़े आ जाते हैं मेरे साथ, तो ये एक दिन में एक लब्द कराओंगा, जो कहोगे, सारे चेप्टर कराओंगा, तब इतना हो सकता है, हाँ, यही गाईज, संख्या, ठीक है, तो चलिए, फटाक से सेर करिए, और संख्या जोड़िए, तब मज़ा आ जाए, ठीक है, और कहोगे, तो मैं ये जो आपको ये ले आ रहा हूँ, फ हम क्या पढ़ा रहे हैं, कैसे पढ़ा रहे हैं, ये माने नहीं रखता है, आपके समझ में आ रहा है, तो ये माने रखता है, ठीक है, चलिए, देखते हैं, लीफ, लीफ, पत्ती की बात करते हैं, में भी, माइक्रो फिल्स होती है, कुछ, और कुछ क्या होती है, मेगा फिल ठीक है, Microfill और Megafil, अब देख लिजे Microfill, Megafil, अब देखो, इसमें कुछ जो पत्तियां होती है, Scale Leaf होती है, और Foliage Leaf होती है, Scale Leaf और Foliage Leaf, अब Foliage Leaf जाते हैं, यह Photosynthetic पत्ती होती है, Photosynthetic in Function, यह कार क्या होता है, अब पत्ती के बारे में अगर बात करें, तो Arrangement of Leaf, पत्ती की, बेवस्था क्या काराती, फिल्लो टैक्सी क्या आती है, फिल्लो टैक्सी है ना, टामी में इसको भी एक टॉपिक बना करके हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, अब देखो यहाँ question यहाँ फसराए गाईजी, यहाँ question आपकर दिख रहा है, जो question आने वाला है, उसको देखो, यहाँ पर इन जाइलम, वेसल अफसेंट, जाइलम में, जिमनो इसपर्म के जाइलम में, वेसल अफसेंट होती है, ठीक है, एकसेट अपवाद कुछ है, क्या है अपवाद जिसमें प्रजेंट होती है, वो अपवाद है, नीटम इफेडरा वेलवेटिया, नीटम इफेडर विल्वेट्सिया में क्या होती है vessels present होती है यही तो पूचा जाएगा गाई यह अपवाद है except इनको छोड़ करके जाइलम में vessels क्या होती है अपसेंट होती है ठीक है जानते हैं किसकी बनी होती है जाइलम ट्राइकीड वेसल जाइलम पैरंकाइमा जाइलम फाइबर का इसमें वेसल नहीं है अब फ्लोयम में देखोगा इस फ्लोयम में कमपैनियन सेल अपसेंट होती है यह दो बात बहुत ज़्यादा इंप्रटंट है ठीक है अब थोड़ा सा उड की बात करें इनकी लकड़ी की बात करें उड चलिए देखते हैं लकड़ी उड़ जिमनोईस्पर्म की उड़ जो होती दो प्रकार की होती है एक तो मैनोजाइलिक एक पिकनोजाइलिक और पिकनोजाइलिक दो प्रकार की उड़ होती है इसमें मैनोजाइलिक और पिकनोजाइलिक मैनोजाइलिक उड़ किसमें होती है साइकस में इसका मत आते हैं इसाट में थिसके से पीज से पिकमईस पीखनोजायलिक क्या है पिकनोजायलिक होती है कैसे होती है खिर साट में है इसकी विसेथा अब बाकि जीम्नुपर हेट्रोइप्रोइप्रोइपी सपोर होता है एक माइक्रोइप्रो रॉष्टोर और मेगा सपोड। मेगा सपोर जो कैसा होता है इसमाल होता है ma traffic ग्रेंट आठा सब्सक्राइबote जो at the Chief zwei उता है जो इसमाल होता है और एक बडा होता है Luarge क्या किलाता है मेडाइस्पोर लाइच होता है माइक्रिफ ख३र स्समाल होता है अब यहाँ कों की बात करते हैं यहाँ पर कों की बात करते यह graduate अब यहाँ quons के बारे में आप समझो, देखे, इसमें जो है, जिमनो इस पर में quon जो एक male quon और एक female quon बनता है, male quon और female quon, male quon, female quon, ठीक है, संग कुझी से कहते हैं, संग कुझी से कहते हैं, ऐसे जैसे साइकस है, और यहाँ जड़ हो गई, यहाँ पत्ती निकल रही है, तो यहाँ पर यह, male quon और female quon, ठीक है, तो guys, male quon जो होता है, male quon किस पर होते हैं, तो micro sporophylls धारण करती हैं, यहीं micro sporophylls मिल करके क्या बनाती है, male quon, और male quon भी सेस्ता short lived होती है, यानि बहुत, अल्पकालिक होती हैं, और छोटी होती है, ठीक है, short lived and small होती है, micro sporophyll bear, large number, half सोराई, इसमें क्या, सबसे ज़्यदा, यानि अधिक संख्या में सोराई होते हैं, on lower surface, किसमें, lower surface पर, micro sporophylls में, इस तरीके से सरचरा बनी होती है, इस तरीके से सरचरा बनी होती है, इधर भी बनी होती है, इधर भी बनी होती है, तो इसी पर यह micro sporophylls है, इसी micro, क्या होती माइक्रोइस्पोर मदर सिल माइक्रोइस्पोर मदर सिल प्रोड्यूस करती है और माइक्रोइस्पोर रंजिया यूस्पोर रेट प्रकार का डिवल्लमेंट इसमें होता है और माइक्रोइस्पोर रंजिया माइक्रोइस्पोर मदर सिल को द्वारा क्या विक्सित होता है माइक्रोइस्पोर बनता है माइक्रोइस्पोर यही यह अगुडित होता है और मेल गयमीट बनाता है मेल गयमीट इसी माइक्रोइस्पोर को आप पॉलेन ग्रेन भी कहते हैं जो मेल गयमीट बनाता है अब मेल गयमीट पर ही जो है मेल गयमीट होगा इस पर पॉलेन ग्रेन मे करें किसा सब्क्राइब कि सब्सक्राइब high- noise अब लगक्रनेस फहारव कहते हैं मेगा स्पोरोफिल उता है। पर मेगा स्पोर उप्लन झात अथा था किया ऊयूल और इसी में बनते हैं मेगा Two-Score मलाज इसके दरह होता है mega sport development होता है mega sport कह दिजिया female game to fight अप अ यह female game to fight आर्ची गोनिया बनाती है जो endosperm इसे endosperm भी कह दूँस इंडो ISPERM 정말 आगूडी होता है इसका endosperm फिका है त्टिख है अगूडी इंडो इस पर जो Archigonium का निर्मार्ट करता archigonium में 1 होता है क्या होता है गाइस एक होता है अर्ची गोर्णियम में आप जानते हैं और यह मेल कौन सौर्ट लिब होता है फिमेल कौन कैसा होता है लांग लिब और लार्ज होता है ठीक है लाज अब थोड़ा सा हम बात करते हैं आगे ओयूल के बारे में गाइज ओयूल देखें यहां पर ओयूल के बारे में बात करते हैं इसमें ओयूल जो है आर्थो ट्रापस होता है mostly किसमें होता है arthropus psychus में, jingo में और texas में psychus, jingo और texas में arthropus oeul होता है जबकि enotropus oeul किसमें होता है pinus में होता है और ये सभी कैसे होते है ionitegmic अर्थाज एक integument होता है यानि that is one integument होता है इसमें ठीक है और pinus में देखें गाईज pinus में इन pinus pollen grain winged होता है कैसा होता है pollen grain winged होता है इसमें punk होते हैं इसके pollen grain में किसके pinus के pollen grain में punk होते हैं, wing होते हैं ठीक है और ये deces होता है four celled पर four celled पर deces होता है और जबकि जो psychus है उसको pollen grain three celled पर deces होता है ठीक है यह प्रस्ण बहुत ज़द इंपोर्टेंट है देख लिजे अब गयमीड की बात करें तो साइकस का जो गयमीड होता है multi-flagellate होता है pinus का non-motile होता है शाइकस का जो होता है गयमीड उसमें टू-कॉर्टी लीडांस होते हैं इसके सीट में कितना 3-18 कॉर्टी लीडांस होते हैं पाइनस में होते हैं ठीक है तो गैस यह रहा आपका पुरा जो है NCRT पैटर्न का साइकस पाइनस अर्था जिम्नो इस पर में को ले करके मैंने बताया और इससे ज्यादा कॉस्चन NCR टीम नहीं बनता चलते हैं अब हम आपके लिए प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेशन लेकर के आपके लिए हम आते हैं तो चलिए प्रैक्टिस सेशन को स्टार्ट करते हैं ठीक है आज होने वाला है अब practice session चलिए कहा गया भई practice session हमारा आज आज पहला question जिमनो practice session तो guys अब practice session स्टार्ट होने वाला है एक बार तेजी से share करिए guys और जुड़िये हर दिन की तरह आज भी संख्या में और practice session में इन प्रस्णों को देखिए फटा फटा इसका जवाब दीजिए चलिए देखते हैं आज के practice session में पहला प्रस्ण क्या कह रहा है उसको देखते हैं पहला प्रस्ण क्या कह रहा है इसको देखे गाई जो ठंडे प्रदेश है ठंडे छेतर है वहाँ पर किसका वेजिटेशन प्रभावी है कि जो ग्रो कर सकता है अच्छे से कराई काट, मोनो काट कराई ट्राइकियोफाइट्स होते है कि जीम्नो स्पर्म तो गाईस ठंडे प्रदेशों में कोल्डर रिजन में भी मैंने बताया था इसका जो सही जवाब है जीम्नो स्पर्म इसका राइट अंसर क्या है जीम्नो इस्पर्म इसका चरेक्ट अंसर है चलते है मनला किसम न इन्चारों में से लारजेस्ट उयूल पाः जाता है उसका करेक्टर लार्जेस्ट ओईउल होता है लार्जेस्ट मेल और फिमेल गैमिट्स होते हैं उसी में लार्जेस्ट और सबसे टालेस्ट ट्री भी उसी में आता है उसी समूव में करा एंजियोई स्पर्म नहीं करा ट्री फर्न एंड सम्मोनोकाट नहीं कह रहा है कि जिम्न जिम्नोइस्पर्म डाइकाड डाइकाड नहीं जिम्नोइस्पर्म क्या हो कि अभी मैंने सिकोया सेंपर वाइद सिकोया बताया ना मेटा सिकोया यह जिम्नोइस्पर्म में आता है और इसी जिम्नोइस्पर्म में लार्जेस्ट और भी होती है लार्जेस्ट मेल गए मीड भी ह अगले question की तरह बढ़ते है question 3 क्या कहा इसको देखते हैं यह जीवित जीवास में है तो नहीं है तो यह जीवित जीवास में है यह साइकस ठीक है बहुत मुछा गया है इस साइकस कैसा है जीवित जीवासम है ठीक है अगला हम चलते हैं question number 4 पर चलते हैं कि question number 4 क्या कह रहा है it is the cortex and pitha system फिर्व थीक है यानी तने का पिथवः और cortex यानी साइकस के तने का पिथवः और cortex सः एज असोरस आफ सागो यानी क्या सागो साग के रूप में use thai which is जिसमें क्या दिखता होती है किस के दिखता होती है करा प्रोटीन होती है से लोज होती है इसमें करा स्टार्च होता है कि मिक्चर आप स्टार्च है प्रोटीन इसका सही जवाब क्या है गाई इसका सही जवाब है स्टार्च इस तर्च इसका राइट अंसर है फोर का साथ तीन नंबर इसका सही जवाब है चलते हैं हम पांच नंबर में फिर से 5 नहीं 6 आ गये चलो कोई बात नहीं इच्छे नंबर का क्वेश्चन है करा साइकस इज साइकस कैसा पौधा है भई करा साइकस कैसा है करा हर्माफ्रोडाइट है कि नर्मादय कई होते हैं नहीं करा डायोईसियस है करा मोनोईसियस मोनोईसियस का मतलब कि एक पर ही होते हैं दोनों मेल और फिमेल ऐसा नहीं करा न तो क्या एंट फेडरा में पाइनस में ननाब्दी साइकस में किसमें अपसेंट होता है गाइज कमेंट करके बताइए किसमें अपसेंट होता है और गिनाइजड फिमेल कौन किसमें अपसेंट होता है ठीक है तो इसका सही जवाब क्या है इसका सही जवाब है साइकस में और गिनाइजड फिमेल कौन अपसेंट होता है तो किसके द्वारा में किस प्रकार भिन्न है किसकी उपस्थिति के कारण भिन्न है कर आप Bless Als and Τ्रिकेड मोटाईल स्पर्म कि पॉलेंट ट्यूब साइकास में टेरि होता है किया आप मोटाईल स्पर्म एक मोटाइल पॉलेंट ट्यूब सबसे correct answer है पॉलेंट ट्यूब क्योंकि उसमें टेरिस में पॉलेंट ट्यूब नहीं था ठीक है साइकस में पॉलेंट ट्यूब बनने लगती है इसका सही जवाब क्या है तीन नंबर है आठ का कौन सा तीन नंबर question nine की तरफ चलते है गाईज नown क हो गया आप चलते हैं question number 10 की तरह बढ़ते है question number 10 क्या कह रहा है दस में कह रहा है coloroid root of psychus have a symbiotic blue-green algae psychus के coloroid jet में blue-green algae होती है diet form जो बनाती है ऐन इलगल zone का निर्मार करती है in such roots जड़ों में this alga is उस अलगा का क्या ना हमें जिसकी उफसेदिख के कराणले इलगल जोन बनता है ठीक है करा है आहलो सीरा करा एक एना बिना करा है chlorcommittee लाइक लीड़ा कराशी लिटोय या कौन सा है blue-green algae जो इलगल जोन बनाता है तो होता है एना बिना क्या होता है फ्लोयम, differ from angio-sperm, इन, यानि angio-sperm और gymno-sperm, फ्लोयम में क्या अंतर है गईज, ठीक है, कर रहा है having no companion cell, having no soup cells, having phloyum fiber, having phloyum pyrentimer, तो भाईया, gymno-sperm के phloyum में क्या नहीं होता है भाई, having no companion cell, इसमें companion companion cell absent होती है, अभी मैंने बताएं था, ठीक है, तो 11th का क्या हो गया, A number हो गया, 11th का कौन सा, A number इसका सही जवाब है, चलते हैं, 12th number पर चलते हैं, 12th number क्या कर रहा है, उसको भी देखते हैं, कह रहा है, foliage leaves, अर्था जिस needle होती है, जिस बनाती है, इन pinus are born by, यहीं कह रहा है, pinus में जो foliage leaves होती है, जहां से needle निकलती है, वो किस पर जन में लेती हैं, कह रहा है, वो dwarf suit पर होती है, कि long suit पर होती है, कि both end, एक और दो, कह रहा है, female istrobillus, तो किस पर होती है, needle जो बनती है, foliage leaves, वो होती है, dwarf suit पर किस पर होती है, dwarf suit पर होती है, तो 12 क्या हो गया, एक dwarf suit इसमें बनती है, dwarf suit, छोटी, छोटी सी एक suit होती है, इसमें साखा, और यहीं पर बनता है, क्या बनता है, भाई, यहीं पर बनती है needles, यहीं से निकलती है, यह निकलती है इसमें निडिल ठीक है ड्वार्फ सूट में किसमें निकलती है ड्वार्फ सूट से निकलती है चलते हैं question number 13 क्या कह रहा है I had the time of dehiscence winged pollen grain of pinus देख लो ज़रा है यह मैंने बताया था कि pinus के pollen grain ulas rebound जो flushed hote है वो कितने cell centi output होता है dentist होता है फाइन और sevent नवर के लिए डो से नवर्फ से इसका सब्सक्राइब क्या हो गिए दिेरा का दो नंबर ओगया उगा चावद सम्टर की आगर बातारों देख लिए इसल नंबर को mycorrhizoporengia born on kis side pas mycorrhizoporea kis side pas hoota há mycorrhizopore abakziel hote margin lateral abakziel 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 और एक जियल थोड़ा से देखिए और मुझे बताइए अगर इसमें अंतर आपको मिले तो ठीक है क्वेश्चन नमर 15 किन पाइनस पाइनस में कह रहा है कि सीड्स और ओयूल सार विंग सीड्स और ओयूल दोनों में पंक होते हैं नहीं सीड्ड में कहा है इसके सीड्स में तो होता है आलाद देब नहीं तो इसमें सही जबाब क्या है, fruit and flower absent होता है, और इसमें seed कैसा होता है, naked होता है, इसका सही जबाब क्या हो गया, तीन नंबर, ठीक है, पंद्रह का, तीन नंबर, चलते हैं, 16 नंबर पर गाईज, 16 नंबर question क्या करा है, उसको भी देखते हैं, करहा है, चिलगोजा is fruit obtained from gymno-sperm बीचीज, करहा है, चिलगोजा एक फल है, जो gymno-sperm से प्रात किया जाता है, किस gymno-sperm से प्रात किया जाता है, करहा है, पाइनस राकसवरगाई, करहा है, पाइनस जिराडियाना, करहा है, साइका सरीव लोटा सजावटी पोधा है, करहा है, एबीज बालसेमिया, जिससे इसके बीज को ही भून कर खाते है जिसे कहते है चिल गोजा इसका क्या हो गए अंसर गईज तो दो नंबर चलते है 17 नंबर की तरफ कि 17 नंबर का कोश्चन क्या कर रहा है उसको भी देखते है 17 नंबर किसके जाइलम में वेसल अपसेंट होती है कर रहा है एंज्यो इसपर में नहीं मोनोकाट नहीं जिम्नो इसपर में एक्सक्लीडिव नीटेल्स जी बिल्कुल यही सही है जिम्नो इसपर में वेसल्स क्या होती है अपसेंट होती है तीन को छोड़कर एक नीटम इफेडरा और में चोण करके gymnosperm में बसेल अफसेंट होती है इसका क्या हो गया ती नंबर चलते हैं 18 नंबर की thought guys 18 नंबर क्या करा है उसको भी देखते हैं 18 नंबर क्या रहा है in cycus pollen grain शेड ऐड सेनीज साइकास में pollen grain कितने सेलख स्टेज पर सेड होता कर रहा है 2-cell stage नहीं, 4-cell थी तो Pinus वाला है, 5-cell नहीं, 3-cell तो यहीं सही है, 3-cell पर CYCAS पर Pollen Grade क्या होता है? CELL होता है, अगला question क्या करा है यह o niche नमर का उसको भी देखते हैं, करा है needle in pinus represent, needle क्या, pinus की needle, pinus में needle क्या प्रदरशित करती है? करा root होती है नहीं foliase leaf होती है करा scale leaf होती है कि इस पर होते है तो बताए इसमें कौन सी leaf होती है भई अभी मैंने बता जो नीडिल होती है तो उन्नीस का guys क्या हो गया इसकी होती है कौन सी इसकी कौन सी leaf होती है foliase leaf होती है foliase leaf, correct cancer देख लिजे, guys इसका सही जवाब क्या है, foliase leaf उन्नीस का क्या है उन्नीस का C हो गया, ठीक है उन्नीस का C number, foliase leaf अभी मैंने आपको बताया था चलिए, कहते हैं, अब यहाँ अगला 20 number का question, भाई, बोलते बलते थोड़ा सा, दर्द करने लगा यहाँ पर, पेट में, ठीक है देखे, कहाँ which of the following is not correct match, इसमें से कौन correct match नहीं है, कहाँ maiden hair fern, यह तो radiantum होता है, कहाँ bog mass, यह तो sphagnum सही है यह सही है, कहाँ codman, greaseman, puresia, यह भी सही है इसमें यही गलत है, यहाँ maiden hair fern न होता, अगर यहाँ maiden होए, tree होता, तो यह भी सही होता है, तो यहाँ यही गलगल है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, A number A number यह बहुत important हो ठीक है, इसका सही जवाब क्या हो गया A number, ठीक है चलते हैं, 21 number का question क्या कर रहा है उसको भी देखते हैं, फटा-फट के अंदाज में करें प्रवा, मूल अर्था, koleroide root निमन में से किस पौधम पाई जाती है, अब TGT-PGT क्योश्चन ही start हो गए वो NEET के थे, और NCRT के थे अब यहां TGT-PGT के question स्टार्ट हो रहे हैं तो koleroide root, निमन में किन पौधम पाई जाती ही का रहा पाई ना, साइकास, लाइको, पोडियम, सिलेजिनेरा तो koleroide root किसमें पाई जाती ही गई यह आपको बताना है, तो यह पाई जाता है साइकास में किसमें होता है, साइकास में पाई जाता है PGT-Botny 2013 का question है देख लिजिए, तो इसका क्या हो गया अग गई यह तो हो गया आप चलते 22 नमर पर, जिमनोईस्पर्म में भूण पोस कैसा होता है जिमनोईस्पर्म में इंडोईस्पर्म कैसा होता है अगला question 23 नमर का क्या रहा क्या उसको देखते है निमखित में से कौन सा जीवित जीवास्म है विच वाप दे फालोविंग लीविंग फासिल तब ही मैंने बताया था साइकास होता है तो क्या है साइकास, सिलेजिनेला, पाइनस यह, तो यह कुछ नहीं है और इसका सही जवाब क्या है, साइकास, साइकास निमखित में से जीवित जीवास्म है तेज का क्या है भई, तेज का ए हो गया, चलते है question 24 की बात करते हैं, question 24 क्या क्या रहा है, इसको देखते है पाइनस में परागकर्ण की सवस्था में स्पूटित होते हैं, फिर से आगया भई, repeat हो गया, क्योंकि यह TGT biology 2021, अभी इसे वासे जो परिच्छा होई थी, उसी में पूच्छा था, ठीक है कि पाइनस में परागकर्ण की सवस्था में स्पूटित होते हैं, तो मैंने बताया था, टूसेल्ट में नहीं, ठीसेल्ट तो साइकस होता है, यह फोरसेल्ड इसका सही जवाब है, थोरसेल्ड में होता है, किसमें、 फोर सेल्ड में होता है तो 24 का क्या हो गया, C नंबर हो गया, 24 का C नंबर हो गया, अब चलते हैं, 25 नंबर पर, 25 नंबर का question क्या करा है, उसको भी देख लेते हैं, ठीक है, देखते हैं, 25 नंबर का, पाइनस का कास्ट होता है, पाइनस की जो लकड़ी होती कैसी होती करा है, मैनोजैलिक, मैनोजैलिक तो साइकस की होती ना, साइकस, पिकनोजैलिक, जी बिल्कुल पिकनोजैलिक होती है, मैंने बताया था, पीस से पाइनस और पीस से पिकनोजैलिक, पाइनस की लकड़ी कैसी ह पिकनो जाली इसका सही जवाब क्या हो गया B number हो गया 26 नंबर पर चलते हैं 25 हो गया और 26 नंबर पर चलते हैं 26 का question क्या कह रहा है कह रहा है पाइनस protects itself अपने आपको सुरच्छा प्रदान कर लेता पाइनस from microbial and insect attack पाइनस कह रहा है सुच्व जीवों और कीटों के आकरमन से पाइनस किसके द्वारा अपने आपको बचा देता है कह रहा है कि थिक बार्क के द्वारा नहीं माइको राइजा के दोरा नहीं, ड्वार्द सूट के दोरा नहीं, रेजिन, इसका सही जवाब क्या है, रेजिन, और ये भी देख लिए, पीजी टी बाइलोजी 2021, इसमें, इसी साल जो भी परिछा होई थी, उसी में पूछा गया था, ठीक है, 27 नमर पर, साइकस के, प्रसु इसका, क्या सही है, इसका राइट एंसर क्या है, गाईज, बताएज, कमेंट करके, बताएज, इसका सही जवाब है, टॉप, सेब, एंड, मल्टी, सीलियेट, ठीक है, अगला क्वेश्चन के, 28 संबर का, उसको भी देखते हैं, क्योंकि ये पाए जाते हैं, क्योंकि ये पा होता है, बिदाउट एनी औरी, इसमें औरी नहीं होती, जी बिलकुल, इसका सही जवाब क्या है, डी नमबर, इसमें औरी नहीं होती, औरी नहीं होती है, ठीक है, इस कारण इसमें फल नहीं बनते हैं, औरी नहीं होती, इस कारण फल नहीं बनते हैं, क्योंकि कहते हैं, में साइकस में इफेडरा में नन आप दैबाओ यह देख लिए पीजूटी बाइलोजी 2016 2016 21 21 21 कही महीनिक अंतर में हुए थे तो वेसेल्स किसमें पाई जाती है गईज तो यह पाई जाती इफेडरा में ठीक है वह ऐसे भी यह वेसल्स अपसेंट होती है न जिमनोस पर में ल लेते हैं तीस नंबर का तो देखें तीस नंबर का क्या करा है करा निमनखित में से किसमें नर मादाई उमकोद भीद का सोतंतर जीवन नहीं होता इन वीच आप दा फालोविंग मेल और फिमेल गमेटोफाइट डूनाट है और इंडिपेंडेंट फ्री लिविंग एग्ज बिल्कुल दंदार कमेंट के साथ होने चाहिए आपके एंसर ठीक है तो इसके एंसर क्या होगा इसका एंसर होगा भाई जिम्नो इसपर्म क्या जिम्नो इसपर्म इसका सही जवाब है तो गईज क्या यह test series सही चल रही है आप लोगों के नसार ठीक है तो चलिए आप लोग नहीं गाईज इस तरीके से हमारा यह सेशन चलता है विलकुर NCRT का पैटर्न वो चलता रहेगा ठीक है ओके थैंक्यू गाईज आज हमारी सेलेक्चेनल बसे यहीं तक फिर मिलेंगे नए उर्जा नए लेक्चर और नए दिन की तरह ओके थैंक्यू जैहे